बिहार के katihar जिले के एक Dalit गांव के ग्रामीण बिना सड़क के जिंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। katihar के falka प्रखंड अंतर्गत शाब्दा पंचायत के कोहबारा रविदास टोले में आज़ादी के 77 वर्ष बाद भी एक अदद सड़क नहीं है। आठ दस परिवार वाले रविदास टोला के ग्रामीण आवाजाही के लिए जिस रास्ते का प्रयोग करते हैं वह ज़मींदार के नाम है और वह अपनी ज़मीन पर सड़क नहीं बनने देना चाहते। सड़क न होने से कोई सवारी गाड़ी गांव तक नहीं पहुंच पाती है। ऐसे में ग्रामीणों को हाट, बाजार और प्रखंड मुख्यालय जाने में हर रोज दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। स्थानीय निवासी शकुंतला देवी ने बताया कि उनके पति के दादा परदादा के समय से ये गांव बसा हुआ है। सड़क न होने के कारण सबसे अधिक दिक्कत बरसात के मौसम में होती है। आगे उन्होंने कहा कि भू मालिक लखन सिंह और सुरेश सिंह सड़क के लिए अपनी ज़मीन देने को तैयार नहीं है, इसलिए अब तक सड़क नहीं बन सकी है।
कब से हैं आप लोग यहाँ बसे हुए?
सर हम लोग बहुत दिन से हैं तो।
कितना कितना साल? आपका शादी से पहले से ही यहीं बसा हुआ था?
हमरा शादी के हमरा ददिया ससुर से यहीं पर बसा हुआ है।
अच्छा, वो ददिया ससुर भी यहीं था।
हाँ यहीं।
क्या समस्या है आप लोग का यहाँ पे?
रास्ता का दिक्कत है।
कौन नहीं दे रहा रास्ता?
बगल वाला जिसका ज़मीन है वही नहीं दे रहा है।
किसका है ज़मीन?
लखन सिंह, सुरेश सिंह।
अच्छा, क्यों नहीं दे रहा है, क्या बताया?
क्या पता अब हम लोग को क्या कहेंगे।
मुखिया उखिया क्या किया? मुखिया उखिया कुछ बोला?
मुखिया जी अभी तक नहीं आया घूमने के लिए।
नहीं। कौन है मुखिया?
नहीं। महेंद्र महेंद्र शाह।
महेंद्र शाह।
जी हाँ।
अच्छा, क्या क्या समस्या, क्या क्या दिक्कत होता है इससे?
हम लोग को तो देख रहे हैं रास्ता का दिक्कत है।
क्या क्या दिक्कत होता है बरसात में?
बरसात में तो पानी रहता है और क्या होगा।
और कोई समस्या? बिजली बिजली?
नहीं, बिजली सब है, बिजली है।
बिजली बिजली है? घर वर?
घर द्वार है।
गृहिणी आंचल देवी चार साल पहले विवाह कर इस गांव में आई थीं। उनके पति बाहर राज्य में मजदूरी करते हैं। उन्होंने कहा कि रविदास टोले के ग्रामीणों के लिए सड़क बहुत ज़रूरी है। अभी किसी तरह आना जाना हो रहा है, लेकिन कल को ज़मीन के मालिक रास्ता बंद कर दें तो ग्रामीण कहाँ जाएंगे। उन्होंने आगे कहा कि ग्रामीणों को अस्पताल और बाजार जाने के लिए भी कोई सवारी नहीं मिलती। सड़क न होने की वजह से कोई विक्रेता गांव नहीं आता है। ऐसे में छोटे मोटे सामान के लिए भी काफ़ी दूर जाना पड़ता है। अगर कोई मेडिकल इमरजेंसी हो तो अस्पताल पहुंचना काफ़ी कठिन हो जाता है।
हम लोग का मतलब कि रास्ता ही का दिक्कत है। हम लोग का अभी तो अभी के समय में जा रहे हैं, अगर अगला चल के कोई रोक दे, हम लोग बोलेंगे कैसे, जाएंगे कैसे?
हम्म,
अब इतना ना मोटा बच्चा है, अभी तो ये छोटा है, चल जाएगा।
हम्म।
बड़ा जब होगा, हम लोग को तो रहना यही है, हम लोग को तो जाना है कहीं ना, लेकिन हम लोग को रास्ता ही चाहिए।
कितना परिवार यहाँ पे रहता है?
यही सात आठ घर है बस।
सात आठ। क्या कब आपकी शादी हुई?
ये चार साल हो गया है।
अच्छा, कहाँ आपका घर, मायके कहाँ हुआ?
बोठिया।
पोठिया।
हाँ।
है।
कोठिया वहाँ पे आप लोग का ऐसा कोई दिक्कत था नहीं गांव में सब कुछ रास्ता वास्ता था?
हम्म। हाँ हमारे गांव में गली गली सड़क बना है।
तो यहाँ पे आए आप तो देखे जब ससुराल आए एक रास्ता ही नहीं है।
जी। क्या करेंगे अगर दिक्कत है तो हम रास्ता तो होवे करेगा जब।
तो कभी इसको लेकर कोई पंचायती कोई फैसला होने का कोशिश हुआ चार साल जब से आपकी शादी हुई?
जी नहीं कोई नहीं।
कोई नहीं कोई नहीं। क्या बोलता है वो लोग जिसका ज़मीन है क्या बोलता है?
अब वो लोग क्या बोलता है अब यहाँ का बूढ़े पुराना जानेंगे ना। अब ये सारा दिन रहे हैं मतलब शुरू दिन से अब ये लोग रहे हैं तो ये लोग मांग नहीं किए हैं रास्ता का तो हम लोग आए हैं तो अब हम लोग को सोचना पड़ेगा ना।
हम्म, हम्म,
कुछ भी नहीं आता है इधर बेचने बेचने भी मतलब कोई भी नहीं आता है यहाँ पे कोई चीज़ नहीं आता है यहाँ पे।
हम्म,
अगर जैसे हम लोग डायरेक्ट यहाँ से मार्केट जाएंगे यहाँ लेकिन कोई चीज़ नहीं आता है। अगर सड़क रहता आज सब कुछ आता मतलब बेचने उचने के लिए कुछ और कुछ बहुत कुछ है बात है मतलब आता है यहाँ पे लेकिन यहाँ पे कोई चीज़ नहीं आता है।
हम्म। गाड़ी वाड़ी जैसे किसी का शादी वादी हुआ तो गाड़ी वाड़ी चार चक्का वगैरह
नहीं वो भी नहीं आता है जल्दी।
शादी वादी में जैसे आप ही की शादी हुई तो कैसे गाड़ी आया बारात कैसे आया कैसे लेके आया बारात?
तो चमास था सर वो लेकर आया तब मतलब लेकिन बड़ा गाड़ी नहीं आता है यहाँ पे।
अच्छा। हाँ, गाड़ी चार चक्का वगैरह नहीं आता?
नहीं यहाँ पे नहीं आता है बस साइकिल मोटरसाइकिल वगैरह टोटो वगैरह बस यही।
किसी की तबीयत खराब हो जाए तो एम्बुलेंस वगैरह गाड़ी तो नहीं कुछ नहीं टोटो वोटो से ही काम चल रहा है आप लोगों का?
एम्बुलेंस भी नहीं आता है सड़क सड़क भी रहेगा। हाँ टोटो वोटो ऐसे ही।
हम्म, टोटो चल जाता है फिर?
हाँ टोटो आ जाता है लेकिन वो भी तंग करने के बाद। जैसे भी कोई बात नहीं आता है कि मतलब कि हाँ आगे चलो छोड़ दो वो भी नहीं जल्दी नहीं आता है।
falka पंचायत वार्ड नंबर पाँच से वार्ड सदस्य प्रतिनिधि सुनील सिंह ने बताया कि मुख्य सड़क से रविदास टोला तक करीब 250 मीटर की दूरी है। जिसकी ज़मीन है वो सड़क के लिए ज़मीन देने को राज़ी नहीं है। हालांकि आने जाने के लिए रास्ता खुला है। लोग सालों से इसी कच्चे रास्ते से आना जाना कर रहे हैं। इस मामले में हमने falka पंचायत के मुखिया महेंद्र प्रसाद शाह से बात की। उन्होंने बताया कि सुरेश सिंह के बेटे मंटू सिंह अपनी ज़मीन पर सड़क बनवाने पर राज़ी नहीं हो रहे हैं। वे रास्ते की दोनों तरफ घर बनाकर रह रहे हैं। बीच से जो रास्ता गया है वह भी उन्हीं के नाम पर है। चूँकि निजी ज़मीन पर बिना एनओसी के सड़क नहीं बन सकती, इसलिए ये काम सालों से अटका पड़ा है। मुखिया महेंद्र प्रसाद ने आगे कहा कि वह निजी तौर पर भी प्रयास कर रहे हैं कि ज़मींदार सड़क के लिए ज़मीन देने को राज़ी हो जाए।